नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में जल्द खुलेंगे पहली से आठवीं तक के स्कूल। राज्य में अब पहली से आठवीं तक के स्कूल भी छात्रों के लिए खोले जाएंगे। इसकी तैयारी शुरू कर दी गई है। शिक्षा सचिव राजेश शर्मा ने सभी डीईओ को स्कूल में इसकी तैयारी करने का निर्देश दिया है। वैसे अंतिम निर्णय आपदा प्रबंधन विभाग लेगा। बता दें, शिक्षा सचिव ने मंगलवार को डीईओ के साथ वर्चुअल मीटिंग कर स्कूलों की साफ सफाई, सैनिटाइजेशन आदि पूरा करने का निर्देश दिया है। उन्होंने नौवीं से बारहवीं में छात्र छात्राओं की कम उपस्थिति पर चिंता जताई। इसके लिए प्रखंड साधन सेवी और संकुल साधन सेवियों को लगाने को कहा है। मौसम विभाग के अनुसार रांची समेत कई इलाकों में गुरुवार को मेघ गर्जन के साथ हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। इसको लेकर मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है। बता दें, मध्य झारखंड के बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी, रामगढ़ के अलावा उत्तरी पूर्वी भाग के देवघर, धनबाद, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़ और साहिबगंज भी शामिल हैं। वहीं दक्षिणी भाग के पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा और सरायकेला खरसावां भी प्रभावित रहेंगे। बता दें, 27 अगस्त से 29 अगस्त तक हल्के से मध्य दर्ज की सामान्य बारिश होने का पूर्वानुमान है। वहीं 30 और 31 अगस्त को भी राज्य के कुछ हिस्सों में हल्के या मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। झारखंड में 12 नवंबर को होगा नेशनल अचीवमेंट सर्वे। झारखंड में 12 नवंबर को नेशनल अचीवमेंट सर्वे होगा। इसमें 3509 स्कूलों के तीसरी, पाँचवीं और सातवीं के विद्यार्थी भाग ले सकेंगे। बता दें, 2017 में नेशनल अचीवमेंट सर्वे एनसीईआरटी ने किया, लेकिन इस साल सीबीएसई के माध्यम से इसका आयोजन किया जाएगा। इसके आधार पर ही राज्य के मानक तय होते हैं। बता दें, पिछले सर्वे में झारखंड को देश में आठवां स्थान मिला था। राजेश ठाकुर झारखंड प्रदेश कांग्रेस के नए अध्यक्ष। झारखंड प्रदेश कांग्रेस में बड़ा उलटफेर हुआ है। बता दें, कार्यकारी अध्यक्ष राजेश ठाकुर को झारखंड प्रदेश कांग्रेस का नया अध्यक्ष बनाया गया है। वहीं पश्चिमी सिंहभूम की सांसद गीता कोड़ा, मांडर विधायक बंधु तिर्की समेत दो अन्य कांग्रेसी नेता जलेश्वर महतो और शहजाद अनवर को कार्यकारी अध्यक्ष बनाया गया है। ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी के महासचिव के सी वेणुगोपाल ने बुधवार को इस बात की जानकारी दी है। झारखंड विधानसभा के मानसून सत्र में सात मंत्रियों को मिली जिम्मेदारी। झारखंड विधानसभा के मानसून सत्र में सीएम हेमंत सोरेन के प्रभार वाले विभागों से जुड़े सवालों का जवाब देने के लिए राज्य के सात मंत्रियों की जिम्मेदारी सौंपी गई है। ये मंत्रीगण सीएम श्री हेमंत सोरेन के प्रभार वाले विभाग से संबंधित प्रश्न, ध्यानाकर्षण, विधेयक, संकल्प आदि सभी प्रकार की विधायी सूचनाओं के उत्तर देने के लिए प्राधिकृत किए गए हैं। इस संबंध में मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग ने अधिसूचना जारी कर दी है। बता दें कि आगामी 3 सितंबर 2021 से झारखंड विधानसभा का मानसून सत्र शुरू हो रहा है, जो 9 सितंबर तक चलने वाले हैं।
राज्यपाल रमेश बैस सपरिवार पहुंचे रांची के हुंडरू फॉल। झारखंड के राज्यपाल रमेश बैस परिवार संग रांची के हुंडरू फॉल पहुंचे। प्रकृति की गोद में बसे हुंडरू फॉल का राज्यपाल समेत उनके परिजनों ने जमकर लुत्फ उठाए। वहीं पावर प्लांट टू के समीप झरना में सब परिवार के साथ पानी में घंटों देर तक समय बिताए। बता दें, राज्यपाल श्री बैस के साथ उनके दो पोते भी थे। यहां दोनों बच्चों ने पानी में जमकर मस्ती की। वहीं राज्यपाल श्री बैस ने चिल्ड्रन पार्क में बैठकर जीप लाइन का लुत्फ उठाते दिखे। रांची में 50 एकड़ में बनेगा फार्मा पार्क। झारखंड कैबिनेट ने मंगलवार को कुल 24 प्रस्ताव पर अपनी हरी झंडी दे दी है। इसके तहत राजधानी रांची के बैजूपाड़ा स्थित बरहे में फार्मास्यूटिकल फार्मा का निर्माण होगा। बता दें, 50 एकड़ में फार्मा पार्क के बनने से दवा बनाने वाली कंपनियों को झारखंड में आने का अवसर मिलेगा। वहीं यहां उद्योग लगाने पर राज्य सरकार की ओर से कई छूट भी। झारखंड चैम्बर ऑफ कॉमर्स का चुनाव 26 सितंबर को। Federation of Jharkhand chamber of commerce and industries की संतावनवीं वार्षिक आम सभा बुधवार को रांची स्थित चैम्बर भवन में हुई। इसमें निर्णय लिया गया कि सत्र इक्कीस बाईस का चुनाव छब्बीस सितंबर को आयोजित होगा। बता दें, चैम्बर अध्यक्ष प्रवीण जैन छाबड़ा ने कार्यकारिणी समिति की बैठक में कहा कि सितंबर में कोविड की स्थितियों की समीक्षा के बाद मतदान की प्रक्रिया एवं चुनाव स्थल का चयन किया जाएगा। झारखंड सीएम इन्वेस्टर्स समिट में भाग लेने दिल्ली गए। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन नए निवेशकों और उद्योगपतियों को राज्य में निवेश के लिए आमंत्रित करेंगे। इस क्रम में वे बुधवार को दिल्ली में हो रहे इन्वेस्टर्स समिट में भाग लेने के लिए देश की राजधानी के लिए रवाना हुए। इस दौरान वह दिल्ली में ही प्रदेश की नई औद्योगिक एवं निवेश नीति 2021 लॉन्च करेंगे। बता दें, इन्वेस्टर्स समिट का आयोजन 27 और 28 अगस्त को होगा। झारखंड में आठ नए केस मिले हैं, जो रांची से तीन, पूर्वी सिंहभूम से तीन, धनबाद से एक, रामगढ़ से एक मिले हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या 140 है। भारत में छियालीस हज़ार दो सौ पैंसठ नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तीन लाख सत्ताईस हज़ार पाँच सौ इकहत्तर है।